और टीकम गड़जिले में बड़ा गाउ धसान तहसील भवन का छत भी यहां से टपक रही है आपको बता दे 6 करोड की लागत से तहसील भवन बना है डिप्टी कलेक्टर संजय दोबे बोले हैं कि गुडवत्ता ही निर्मान किया गया है डिप्टी कलेक्टर ने कलेक्टर को इंवेस्टिगेशन रिपोर्ट भी भेजने की बात कही है पी डवलो डी के ईई इंद्र कुमार शुकला भी मौके पर पहुचे और मरम्मत करने के निर्देश दिये हैं तो तस्वीरे भी सामने आई हैं बड़ा गाउ धसान तहसील का मामला जहां भवन की तहसील भवन की अच्छत टपकती हुई नजर आई है फिलहाल अभी यहां पर मरम्मत की आदेश तो दिये गए हैं लेकिन यह तस्वीरे आई हैं तो उस अवाल खड़े होते हैं कि आखिर कैसा निर्मार कारे किया गया है करना होगा ठेकेदा अगर निर्मांस कोई संब्सक्राइब कोई तुपी है वो में ठेकेदा ठीक कराएगा नहीं ठीक कराता है तो निर्मांस सार उसकर भी कारवाई की लिए गए